हेलो गाइज, वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल किचन अफ कुईन मलाई से मक्खन और मक्खन सी घी बनाने का ऐसा अनोखा टरीका जो देखकर हैरान हो जाएंगे ना मसीन ना मतनी केवल हातों से निकाले मलाई से सुध देशी घी आज मैं आपके साथ बस छे दिन की ही मलाई से घी निकालना बताऊंगी वो भी बहुती एजी ट्रिप्स और ट्रिक्स के साथ और इसमें एक सीक्रेट ट्रिप्स भी छुपा हुआ है जो आपको वीडियो में देखते ही आपको पता चल जाएगा अगर आप इस तरीके से घी निकालते है तो आपकी भी घी बहुती अच्छी बनेगी पूरी की पूरी देशी इस्टाइल घी बनेगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीज़ेगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास डिरेक्ट पहुंच सके तो देखे मैरे यहाँ पर बस छे दिन की ही मलाई ली हूँ तो आप लोग रोज की रोज मलाई को एक बाटी में निकाल के रख लीजिएगा तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो इस तरीके से आप कोई भी पतीला ले लीजिए या कोई भी बाल ले लीजिए और उसमें आप मलाई को निकाल लीजिए तो मैं यहां पर बस छे दिन की ही मलाई का यूज कर रहा है आप लोग छे से साथ दिन से ज़्यादा की मलाई का यूज नहीं कीजिएगा नहीं तो मलाई खड़ाप हो जाएगी इसलिए आप छे से बस साथ दिन की ही मलाई का यूज कीजिएगा और देखिए हातों से ही इ पिंसWow makeया में इसे मखर निकल कर आजाएगी इसे जादा नहीं मधि आपके पास रह है तो आप जो कर सकते हैं उसे भी मलाई इसे मक्षन बहुत ही अच्छी तरीके से निकलती है तो देखिए पांच मिनट हो चुकी है तब इसे में पानी में डूबो कर देख लेती हूँ अगर इसका मक्षन उपर आ जाएगा तो समझ जाएगा कि मलाई से मक्षन निकल के रेडी हो गया है त इसका मतलब कि मेरी मक्षन रेडी हो गई है तो बस देखिए इसे एक से दोवार और इसे आच्छी तरह से हम मिला लेंगे या फिर फेट लेंगे इस तरह से हाथ को आप डॉन रोड घुमा लीजिए और बीच में इसे कर लीजिए अब इसमें पानी को एड करेंगे जिससे अलाकि में ये मक्षन की ही पानी है तो मैं इसमें एड कर रही हूं तो इस तरह से देखिए और आप इससे एक से दोवार अच्छी तरह से हिला डुला दीजिए और इसमें से आपकी मक्षन अलग जाएगी तो देखिए इस तरह से मेरी मक्षन तो निकल गई है और करी बरी बनाने में भी आप कर सकते हैं अगर आपको करी बरी की रेशिपी चाहिए तो कॉमेंट जरूर कीजिएगा मैं आपके साथ ज़रूर सियर करूंगी तो देखे इस तरह से एक बॉल में मैं यहां पे सारे मख़न को निकाल करके रख ली हूँ मैं आपके साथ एक सीक्रेट बात सियर कर रही हूँ जब भी आप गी को स्टोर करते है तो आप प्लास्टिक के जार में कब्भी भी स्टोर नहीं कीजियेगा आप चीसे वाले या कांच वाली जार में श्टोर करएगा घी को इससे यह होता है कि आपकी घी बहुत दिनों तक चलेगी साल दो साल आपकी घी ठीकेगी और अच्छी तरह से वो चल जाएगी अगर आप प्लास्टिक वाले में श्टोर करके रखते हैं तो वो घी महक भी सकती है इसलिए आप सीसा या फिर काच वाले जार में ही घी को स्टोर करके रखिए तो चलिए अब हम घी बनाने के प्रोसेस पर चलते हैं इसके लिए मैंने यहां पे गैस पेकराई को गर्म करने के लिए रख दी थी और उसमें मैं यह सारे मक्षन को इसमें एड कर दी हुई थी और देखे इस तरह से आप एड कर दीजिए और आप यहां पे छोनली या इस पोचुला के हल्प से इसे फैलाईएगा नहीं यह खुद पर ही खुद ऐसी तरह से अपने आप यह फैल जाएगी और इसमें से बुलबुले निकलने लगेंगी और थोरी देर के ही बाद इसमें से घी निकलना भी शुरू हो जाएगा अब इस स्टेज पर आपको छोनली या फिर इस पोचुला के हल्प से इसके कॉर्ण कॉर्νεर बाइका चलाते आपको चलाते जाना हो और इस तरह से आप कॉर्νεर बाइका है हो जलने लगेगी और इसका फलेम आप Noch ही रख्याएगा बेख इस तरह से आप पहले हाई तरह से अपने मेडियमें करना आंको जिंख से इसमेर कि द taraf देने इस तरह से देख भस थे म निकल रहा है इस तरह से आपकी भी घी में बुलूला निकलना चाहिए और आप जब फ्लेंपर को हाई रखिएगा तभी इस तरह से इसकी इसमें उबाल आएगी और देखिए इसे बीच बीच में चलाना भी है जिससे साइड में यह जले नहीं इस तरह से आप घी को बना कर सकते हैं अब आप भी देशी घी वह भी घर पे बनाएए बीना किसी जंजट के इसमें बहुत लोग नमक भी डाल देते हैं लेकिन यह पर नमक को हम आइड किया है इसमें नमक नहीं डालिएगा क्योंकि वह घी भी नमकीन हो जाती है अगर आपको वर्त में घी को डालना है तो आप उसमें नमक वाले घी का तो यूज नहीं कर सकते हैं इसलिए तो देखिए आपको मैं साइड साइड से दिखा रही हूँ इस तरह से देखिए अब ही इसमें घी निकलना सुरू हो गया है इस स्टेज पे आपको गैस के फ्लेम को मेरियम कर देना है और फिर इसे तीन से चार मिनाट तोक और इसे अच्छी तरह से पकने दीजिए और इसमें घी का कलर निकल आया है इसे अच्छी तरह से फिर इसे अच्छी तरह से चारो तरफ से बस साइड साइड से आप छुनली की हैर्प से इसे एक और बार कॉर्णर चुराते जाएगा क्योंकि यह जमने लगती है और तले में चिपकने लगती है और इसी तरीके से आपकी घी बनके रेडी होगी अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो एक लाइक तो कर दीजेगा और आप कहां से हैं कहां से मेरी वीडियो को देख रहे हैं यह कॉमेंट सेशन में जरूर लिख की हेल्प से इसमें घी को एड़ कीजिए क्योंकि जो भी मेडा यह वाइट वाली परत होगी वो छलनी में आ जाएगी और मेरी सुध घी बाती में निकल जाएगी तो इस तरीके से आप साथानी पुर्वक से घी को निकाल लिएगा क्योंकि घी इस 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 पर बहुत गर्म र तो पूरी प्रोसेस में तो आप लोग बता सकते हैं कि मेरी ये घी किस तरीके से बनी है और कैसी लगी आप लोग को एक कॉमेंट जरूर किजिएगा तो देखिए अब आप इसे ठंडा होने दीजिएगा 10-15 मिनात के लिए और फिर आप इसे सीसे की जार में इसे एड़ कि तो देखे मेरे पास इस तरह की एक सिसा की जार है कांच वाली जार है तो इसमें मैं अब घी को एड़ कर रही हूँ इसमें मेरी पहली से ही घी हुई थी ही और मैं इसमें एड़ कर रही हूँ इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसे भर दी हुई हूँ और इसका धकन में लगा द तो इस तरीके से आप लोग इस तरीके वाली इसी से की जार लीजेगा बड़ी हो या छोटी हो कोई फार्क नहीं पड़ता है लेकिन आपको सीसा का ही जार लेना है आपको प्लास्टिक वाली जार का यूज नहीं करना है और देखिए इस तरीके से बाद में वह जल करके इस लोग जब घी सबस्क्राइब निकलती और गहीं करें हैंसले मैं इसी कर दूर्ब्स पाइब में इस तरीक सिंगे से आपको बता रही। मुझे तो इसमें चीनी को मिलाकर खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप लोग कॉमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको ये खोकरन किसके साथ खाना अच्छा लगता है चीनी या फिर नमक तो चलिए देखिए इस तरीके से मेरी घी बनकर की रेडी है और इस सीकेट ट्रि आप जिसके साथ चाहते है उसके साथ बना सकते है अगर इसमें हम नमक डाले रहते तो इस घी का हम यूज वर्त के खाने में नहीं बना सकते थे ना मिठाई में ना हल्वा में अगर उसमें बनाते तो नमकी नमकी लगता इसलिए मैं इसमें नमक को नहीं दी भी हूँ बिन वीडियो अगर आपको जरासा भी पसंद आई हो तो एक लाइक तो करतीजेगा और चलन पर नए है तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकोन को जरूर प्रेस कीजेगा फ्रेंस एक प्यारा सा कॉमेंट कर दिजेगा चलिए अब हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स रेसिपी क साथ न्यू किचन टिप्स के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखिये बाब बाई गाइस टेक केर और थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो